Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 21 दिसंबर 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि sports action toward harnessing aspiration of youth सहाय योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो इसका सही जवाब था झारखंड। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि पैरालंपिक पुरस्कार best female debut award at the Paralympic award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब था अवनी लेखारा। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए, BBC sports personality of the year award 2021 किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Emma Raducanu. तो एमा रादुकानु ने BBC sports personality of the year का पुरस्कार जीता है। वह 44 वर्षों में यूएस ओपन में ग्रैंड स्लैम एकल खिताब जीतने वाली पहली ब्रिटिश महिला बनी। यह उन्हें तस्वीर में देखिए। 2004 में विंबलडन में 17 वर्षीय मारिया शारापोवा के जीतने के बाद से रादुकानु सबसे कम उम्र की महिला प्रमुख चैंपियन भी बनी। रादुकानु को डब्ल्यू टी ए सीजन अवार्ड्स में नामित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ऋषभ पंत को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number C, Uttarakhand. Details यहाँ चेक कर लो। तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने घोषणा की है कि भारतीय विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। राज्य के युवाओं को खेल और जन स्वास्थ्य के प्रति प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से ऋषभ पंत को राज्य ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। बात करें यहाँ पर उत्तराखंड की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Lakhwar dam Yamuna, Tehri dam Bhagirathi, Ramganga dam Ramganga. National parks में आता है Rajaji national park, Jim Corbett national park, Gangotri national park और गोविंद नेशनल पार्क। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण। गवर्नर है लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह, सीएम है पुष्कर सिंह धामी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने किस परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Agni prime. Details यहाँ चेक कर लो। तो डीआरडीओ ने उड़ीसा के बालासोर तट पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से नई पीढ़ी की परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया।
अत्याधुनिक अग्नि प्राइम को 4000 किलोमीटर की रेंज वाली अग्नि चार और 5000 किलोमीटर की अग्नि पांच मिसाइलों में इस्तेमाल होने वाली अत्याधुनिक तकनीक से विकसित किया गया है। यह अग्नि श्रेणी की मिसाइलों की नई पीढ़ी का उन्नत संस्करण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 20 December. तो हर साल 20 December को अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस मनाया जाता है। यह दिवस दुनिया भर के लोगों को एकता के महत्व की याद दिलाने के लिए मनाया जाता है। 2006 से अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस मनाया जाता रहा है। 22 December 2005 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने घोषणा की कि यह दिवस प्रत्येक वर्ष 20 December को मनाया जाएगा। 2003 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व एकजुटता कोष की स्थापना की थी, जिसका उद्देश्य गरीबी को खत्म करना और मानव विकास को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय ओलंपिक संघ के संविधान में संशोधन को अंतिम रूप देने के लिए कितने सदस्यों की समिति का गठन किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए सिक्स। डिटेल्स यहाँ चेक कर लो। तो भारतीय ओलंपिक संघ आईओए ने अपने संविधान को राष्ट्रीय खेल संहिता that is national sports code के अनुरूप बनाने के लिए चुनाव से पहले इसमें संशोधन पर गौर करने के लिए छह सदस्य समिति का गठन किया। समिति में आईओए अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा, महासचिव राजीव मेहता, कोषाध्यक्ष आनंदेश्वर पांडे, वरिष्ठ उपाध्यक्षों अनिल खन्ना, आर के आनंद तथा ललित भनोट को शामिल किया गया है। यह समिति 20 जनवरी तक किए जाने वाले संशोधनों पर फैसला लेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, महिला अंडर 18 और अंडर 19 सैफ चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी भारत। तो भारत अगले साल महिला अंडर 18 और अंडर 19 सैफ चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। सैफ अंडर 18 महिला चैंपियनशिप जहां 3 से 14 मार्च तक होगी, वहीं सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप 25 जुलाई से 3 अगस्त तक होगी। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने इसकी घोषणा की। अंडर 18 महिला चैंपियनशिप में बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका और मेजबान भारत प्रतिस्पर्धा करेंगे। सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप 6 टीमों में होगी। 6 टीमों को तीन तीन के दो ग्रुप में बांटा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 19 December. डिटेल्स यहाँ चेक कर लो। तो गोवा मुक्ति दिवस हर साल 19 December को भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा किए गए ऑपरेशन विजय की सफलता को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है, जिसने गोवा को 1961 में पुर्तगाली शासन से मुक्त कराया था। श्री मोदी ने गोवा में 650 करोड़ रुपए से अधिक की कई विकास परियोजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया।
उद्घाटन की गई परियोजनाओं में पुनर्निर्मित किला, अगुवाड़ा जेल संग्रहालय, गोवा मेडिकल कॉलेज में super speciality block, new South Goa जिला अस्पताल, मोपा हवाई अड्डा पर विमानन कौशल विकास केंद्र और डाबोलिम, नावेलिम, मडगांव में गैस इंसुलेट सबस्टेशन शामिल हैं। बात करें यहाँ पर गोवा की तो इसकी कैपिटल है पानाजी, सीएम है प्रमोद सावंत, गवर्नर है PS Sreedharan Pillai. Next question देखो, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने सड़कों के निर्माण में प्लास्टिक कचरे का पुनर्उपयोग करने के लिए डैश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इसका सही जवाब है option number C, NCC. Details यहाँ देख लो। तो एनएचएआई ने देश भर में सड़कों के निर्माण के लिए अपने नवीनतम अधिनियम के दौरान कैडेटों द्वारा एकत्र किए गए प्लास्टिक कचरे का पुनर्उपयोग करने के लिए राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। समुद्र तटों की सफाई के लिए एनसीसी ने 1 दिसंबर से एक महीने तक चलने वाला पुनीत सागर अभियान शुरू किया है। मंत्रालय के अनुसार 127 तटीय क्षेत्र एनसीसी इकाइयों के 3.4 लाख कैडेट अब तक लगभग 6 टन प्लास्टिक कचरा एकत्र कर चुके हैं। अभियान का उद्देश्य स्थानीय आबादी और आने वाली पीढ़ियों के बीच स्वच्छ समुद्र तटों समुद्र तटों के महत्व के संदेश का प्रचार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस पूर्व अदालत के न्यायाधीश का निधन हो गया जिन्होंने 1984 के सिख विरोधी और 2002 के गोधरा दंगों की जांच की थी? तो इसका सही जवाब है option number A, Girish Thakurlal Nanavati. तो सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस जीटी नानावती का हाल ही में निधन हो गया। जस्टिस नानावती ने गुजरात के गोधरा कांड के साथ साथ 1984 के सिख विरोधी दंगों की भी जांच की थी। दंगों की जांच के लिए तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2002 में इस आयोग की नियुक्ति की थी। जस्टिस नानावती को एनडीए सरकार ने 2000 में 1984 के सिख विरोधी दंगों की जांच के लिए नियुक्त किया था। वे नानावती आयोग के एकमात्र सदस्य थे। लास्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन के लिए, किस राज्य सरकार ने कौशल विश्वविद्यालय परियोजना स्थापित करने के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number D, Assam. Details यहाँ चेक कर लो। तो असम सरकार ने एशियाई विकास बैंक के साथ असम कौशल विश्वविद्यालय परियोजना की स्थापना के लिए ऋण समझौता किया। असम स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना एशियाई विकास बैंक द्वारा वित्त पोषित एक बाहरी सहायता प्राप्त परियोजना के हिस्से के रूप में की जाएगी। परियोजना की अनुमानित लागत 140 मिलियन अमेरिकी डॉलर थी, जिसमें राज्य की 20% हिस्सेदारी भी शामिल थी। राज्य सरकार ने कौशल विकास संस्थान के लिए मंगलदोई में 250 बीघा जमीन आवंटित की है और निर्माण अगले साल की शुरुआत में शुरू होने वाली है।
इस परियोजना के 2027 तक पूरा होने की उम्मीद है। बात करें यहाँ पर असम की, तो इसके फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park, national parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Orang national park, Dibru Saikhowa national park और नामेरी नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है दिसपुर, गवर्नर है जगदीश मुखी, सीएम है हिमंत बिस्वा शर्मा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो 2021 का BBC sports personality of the year award Emma Raducanu ने जीता है। ऋषभ पंत को उत्तराखंड का न्यू ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। डीआरडीओ ने nuclear capable ballistic missile Agni prime का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे 20 दिसंबर को मनाया जाता है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के कॉन्स्टिट्यूशन में फाइनलाइज अमेंडमेंट्स करने के लिए 6 मेंबर कमेटी बनाई गई है। विमेंस अंडर 18 और अंडर 19 सैफ चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी इंडिया करेगा। गोवा लिबरेशन डे 19 दिसंबर को मनाया जाता है। एनएचएआई ने एनसीसी के साथ प्लास्टिक वेस्ट को रीयूज करने के लिए एमओयू साइन किए हैं। जस्टिस गिरीश ठाकुरलाल नानावती का हाल ही में निधन हो गया और असम सरकार ने स्किल यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट के लिए एडीबी के साथ एक लोन एग्रीमेंट साइन किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ऋषभ पंत को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, BBC sports personality of the year award 2021 किसने जीता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.